कहाने के सुरुवात में हम वेंस्टे नाम की एक लड़की को देखते हैं इसके हरकते और च्वैसिस के साथ साथ ये भी कोई आम बच्ची नहीं थी वेंस्टे स्कूल आकर जब अपने लॉकर को खोलती है तो उसे वहाँ उसका भाई बंधा हुआ मिलता है वो उसे खोल कर जब उसके हाथों को पकड़ती है तो उसे कुछ विजन आने लगते हैं जिसमें वो अपने भाई को वहाँ बंध करने वाले लड़कों को देखती है वेंस्टे वहाँ से उन लड़कों के पास जाती है जो पूल में स्विमिंग प्रैक्टिस कर रहे थे श्कूलों से निकालि जा चुके थी इसीलिए मौमी की मुलकाद निवरमोर आकेडमी में ही हुए थी जहां के जैसे बहुत सारे ऑड़कास्त के बच्चे पड़ते थे लेकिन वह वहां जाना नहीं चाहती थी Wednesday के mom और dad एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे और कभी भी कहीं भी चुम्मा चाटी सुरू कर देते थे उसका परिवार Adam family के नाम से बहुत मसूर था इधर हम एक लड़के को देखते हैं जो निवर मोर के जंगलों में ट्रेकिंग करने आया था वो जंगल के अंदर जाकर चाई पी नहीं लगता है और तभी कोई चीज उसके यूपर हमला करती है और उसे मार देती है Wednesday और उसके mom dad निवर मोर एकडमी के principal के पास जाते हैं principal Wednesday के mom और dad के साथ उसी school में पढ़ा करती थी क्योंकि निवर मोर में बस oddcast ही पढ़ते थे स्टोरी में oddcast mermaid, werewolf, vampire, siren और witch जैसे चीजों को कहा गया है principal Wednesday को उसके कमरे में लेकर जाती है जहां उसकी roommate एनिट ने कमरे को बहुत ही colorful बना रखा था लेकिन Wednesday को सिर्फ ब्लैक कलर ही पसंद था एनिट उसके face के expression को देख कर पूछती है कि तुम ठीक तो हो ना जिस पर Wednesday के dad कहते हैं ये जिन्दा last की तरह ही दिखती है एनिट Wednesday को school गुमा रही थी तबी वहाँ Ajax नाम का एक लड़का Wednesday से उसका TikTok एड़ी मांग लेता है तो वो कहती है मुझे social media हड़ीयो को सड़ा देने वाली बिमारी लगती है Wednesday के घर वाले वहाँ से जाने लगते हैं तो उसकी मौम उससे कहती है कि अब तुम यहाँ से कभी भाग नहीं पाओगी जिस पर वो कहती है मैं आपसे वादा करती हूँ मैं यहाँ से जल्दी भाग जाओंगी फिर उसकी मौम उसे एक लॉकेट गिफ्ट करती है और कहती है मैं तुम्हारी बाते दिल पर नहीं लेती वहाँ से जाते वक्त उसके डैड वहाँ एक हाथ को छोड़ देते हैं जिसका नाम थिंक्स था इदर सिरीफ को निवर मोर के जंगलों में टूरिष्ट के बॉड़ी पार्ट जंगल के अलग-अलग हिस्सों में पड़ी मिलती है लेकिन वो गाना बजा कर डांस करने लगती है, वेंसडे एनिट से गाना बंद करने को कहती है तो एनिट उसे अपने वेर वलफ के पंजीर दिखा कर धमकाने लगती है तबही वहाँ मिस त्रोन हिला जाती है, जोन की डूर मॉम थी वो Wednesday के वेलकम में उसे एक ब्लैक कलर का फ्लावर गिफ्ट करती है अगले दिन साम को जब Wednesday कहीं जा रही थी तो थिंक्स उसे चुपचुप कर देख रहा था तब ही Wednesday के उपर एक स्टेचू गिरने वाला था लेकिन वक्त रहते जेवियर नाम का एक आटकास उसे बचा लेता है लेकिन वो बेहोस हो चुकी थी वो होस में आती है तो वो जेवियर को थैंक्स बोलने की बज़ाए उसे कहती है कि मुझसे ये उमीद मत रखना कि मैं तुम्हारा सुकरगुजार रहोंगी क्योंकि तुमने मेरी एक अच्छी मौद को टाल दिया जेवियर उसे बताता है कि मैं तुम्हें बहुत पहले से जानता हूँ जब हम 10 साल के थे तो तुम मेरी गौड मदर के फिउनरल में अपनी ग्रेंड मदर के साथ आई थी हम दोनों हैडन सी खेल रहे थे और मैं अपने गौड मदर के कॉफिन में जाकर छुप गया मैं अपने गौड मदर के साथ जिंदा जलने ही वाला था लेकिन तुमने मुझे बचा लिया और आज मैंने तुम्हारी जान बचा कर हिसाब बराबर कर दिया वेंस्डे जब अपने रूम में वापस आती है तो उसे अपने बेड पर कुछ महसूस होता है वो बेड से ठाटा कर थिंग्स को पकड़ लेती है वो उसे पूछती है तुम यहां क्या कर रहे हो तो वो कहता है मुझे तुम्हारे डैड ने तुम पर नजर रखने को कहा है जिसके बाद वो उसे कहती है लेकिन अब तुम मेरे लिए काम करोगे नहीं तो मैं तुम्हें हमेशा के लिए ड्रावर में बंद कर दूँगी इसके बाद धिंग्स वेंसडे की यहां से बाहर निकलने में साथ देने का वादा करता है अगले दिन प्रिंसिपल वेंसडे को एक थिरेपी सेसन के लिए लेकर जाती है लेकिन रिस्ट्रूम के बहाने, वो थिंक्स की मदद से खिड़की को खोल कर वहाँ से भाग जाती है, भागते वक्ते उसकी एक आदमी से टकर हो जाती है, जहाँ उसे एक विजन आता है, जिससे उसे पता चल जाता है कि उस आदमी का एक्सडेंट होने वाला है, लेकिन वो कुछ नहीं बताती क्योंकि उसे खून खराबा बहुत पसंद था वो वहां से एक रिस्टॉण में जाती है जहां उसकी मुलाकात टैलर नाम की एक लड़के से होती है उसका कॉफी मसीन खराब हो गया था वेंस्डे उससे कहती है मैं तुम्हारे मसीन को ठीक कर सकती हूँ ले वहां वेट कर रही थी तभी पिलग्रिम के कुछ लड़के आकर उसे प्रिसान करने लगते हैं लेकिन वो उन तीनों लड़कों को अकेले ही निप्ता देती है तभी टैलर के डैड सरिफ वहां आ जाते हैं टैलर अपने डैड से कहता है कि ये कस्समर को छेड रहे थे तो इ आपस आते वक्त उन्हें रस्ते में एक एकसिडेंट हुआ नजर आता है वो कहती है भगवान करे ड्रैवर ठीक हो जिस पर वेंस्डे कहती है वो मर गया है उसकी गरदन तोड़ गई अपने कैमरे में आने के बाद वेंस्डे वैलन बजाने लगती है वो बहुत अच्छा पचुल की प्रिंसिपटल के साथ साथ बहुत से बच्चों को वो धुन बहुत पसंद आती है एनिड वहां आती है तो उसकी नजर ठीक पर पड़ती है वो वेंस्डे से पूछती है यह क्या है दो ने आधर दूसरी तरफ हम एक लड़के रेवन को देखते हैं वह एक लेवरेरी में जाकर वहां के एक बुक से एक तस्वीर को फाड़ लेता है इधर ठिंग्स टैलर के घर पहुँच जाता है जहां टैलर उसे देख कर डर जाता है और उसे मारने लगता है जिसके बाद थिंक्स इसारे से उसे बैठने को कहता है और वो उसे विंस्डे का नम्बर दे कर उसे कॉल करने को कहता है वो जब उसे कॉल करता है तो वो उसे कहती है कि Harvest Festival में स्कूल के सारे बचे आएंगे मैं वहाँ से भागने वाली हूं और अगर तुम मुझे इस्टेशन तक पहुचा दोगे तो मैं तुम्हें एक अच्छा इनाम दोगी टेलर उसके बातों को मान जाता है फिर जब वो लोग फिस्टिवल में जाते हैं तो प्रिंसिपल की नजर वेंस्डे के ऊपर ही थी इसलिए वो एक आदमी को पैसे दे कर का ध्यान भटकाने को कहता है एलर वेंस्डे के जाने से पहले उसे उसके डैट का एक पुलिस रिकॉर्ड गिफ्ट करता है जो उसने अपने सिर्फ डैट के पास से चुराया था वेंस्डे उस पैल को लेकर वहां से जाने लगती है तभी उसकी टकर रेवन से हो जाती है औ मुझे नहीं तुम्हें है और मैं तुमसे सब को बचा रहा हूँ वो उसे बताता है कि उस दिन इस टैचु को तुम्हारे उपर मैंने ही गिराया था फिर वो वेंस्डे को एक तस्वीर दिखाता है और खहता है इस तस्वीर में तुम ही हो जिसे मेरी माने 25 साल पहले बनाई जब वो निवर मोर में पढ़ा करती थी और उसने मरने से पहले मुझसे कहा था कि इस लड़की को मुझे रोकना होगा नहीं तो वो निवर मोर स्कूल के साथ साथ पूरी दुनिया को तबाह कर देगी वो वेंस्डे को मारने ही वाला था तभी एक मॉस्टर आकर उसके उप मैं को कैंसिल कर दिया था क्योंकि अब उसके दिमाग में बहुत से सवाल थे जैसे कि वो दुनिया के लिए खत्रा कैसे है एक मॉस्टर ने उसकी जान क्यों बचाई और उसके डैड की पुलिस रिपोर्ट जिसमें उसके डैड के उपर एक मडर का इलजाम था वेंस्डे सीजन वन एपिसोड टू अगले दिन सरफ स्कूल आते हैं क्योंकि वेंस्डे के सूचना के मुताबिक उन्हें वहां रेवन की डेड बॉडी नहीं मिले थी और ना ही कोई निसान मिले थे वो वेंस्डे से पूछते हैं तुम वहां क्या कर रही थी तो वो कहती ह है कि मैंने जंगल के तरफ रेवन को भागते वे देखा और जब मैं उसके पीछे गई तो एक मॉस्टर ने उसके उपर हमला करके उसे मार दिया और मैं बेहोसो गई प्रिंस्डे कहती है कि रेवन का मडर वडर नहीं हुआ है वो यहां से भाग गया है और आपको वेंस्ड जब वहां से जाती है तो वेंस्डे सिर्फ से कहती है कि जंगल में कोई है जो सबको मार रहा है और उसी ने रेवन को मारा है लेकिन तबी रेवन वहां सही सलामत वापस आ जाता है अगले दिन जब वेंस्डे को थेरपिस्ट के पास ले जाया जाता है तो वो उससे पूछ रही थी तो उसे टेलर मिलता है वो उससे कहता है कल रात तुम फेस्टिबल से कहां भाग गई मुझे बता नहीं लेकिन मुझे तुम्हारे बातों पर पूरा भरुसा है वापस आने के बाद वो उस तस्वीर के ऊपर कुछ सिंबल को देखती है जो उसे रेवन ने दिखाया तो रेवन को बिना किसी वज़ा के स्कूल से निकाला जा रहा था इस Tucson के पेछे बज़ाती है पहले तो वो एक बुरा बनता є और फिर प्रिंस्पल बन जाता है तो वो जब क्लास शुरू होने लगती है तो जेवियर उसे कहता है मेरी बगल वाली सीट खाली है तुम चाहो तो यहां बैठ सकती हो वो उसकी पात जाकर बैठ जाती है जेवियर एक मकडी की स्केच बनाता है जो उसके मैजिक से जिंदा भी हो जाता है लेकिन वेंस्डे उसे मार द थी इसके बाद वेंस्डे इनिट को अपनी जगा भी फार्मिंग कलब में भेज देती है जहां योगेन उसकी उपर लैन मार रहा था क्योंकि उसे वेर वोल्फ लड़कियां बहुत पसंद थी और वेंस्डे खुद उस मॉस्टर की तलास में अकेले निवर मोर के जंगलों में चली जाती है जहां टैलर वेंस्डे को अपने डैट के नजरों में आने से बचाता है वो भी वहां अपने डैट का पीछा करते करते आ गया था वेंस्डे को वहां रेवन का चस्मा मिलता है वो जैसे उसे छूती है उसे जेविर और रेवन की लड़ाई एक लेडरी और एक बुक दिखाई देती है इसलिए वह वहां से उस बुक की तलास में लेबरेरी में चली जाती है लेकिन उसे वहां वैसा कोई भी भूक नहीं मिलता तभी मिस थ्रोन वहां आती है और कहती है यहां तो इस्टुडेंट अपनी प्यास बोजाने आते हैं तुम यहां क्या कर हो तो वो कहती है मैंने भी यहां दो वेंपायर को एक दूसरे के दातों में लिखते हुए देखा इसके बाद वेंस्डे चोरी से जेवियर के रूम में चली जाती है क्योंकि रेवन जेवियर का रूमेट था वो लोग भुग धून रहे थे तबी जेवियर वहां आता है तो वो बेड़के नीचे चुप जाते हैं तब ही ब्यानका भी जेवियर के रूम में आ जाती है और वो जेवियर से पैच अप करना चाती थी वो दोनों पहले एक दूसरे को डेट कर रहे थे लेकिन जेवियर उसे मना कर देता है जिससे ब्यानका को लगने लगता है कि जेवि कल मैं भी तुम्हारे साथ बोट रेस में हिस्सा लूँगी इस बार ब्यानका को मैं हरा कर रहोंगी अगले दिन रेस सुरू होती है इस रेस का कोई भी नियम कानून नहीं था इस गेम में जो प्लेयर सबसे पहले गुफा तक जाकर जंडे को लेकर वापस आएगा वो टीम ज पसा देता है किनारे पर तीन टीम पहुँचती है सारे लोग फलेग लेने जाते हैं तो इनिड जोकर टीम के बोट में अपने पंजो से होल कर देती है सारे लोग फलेग लेकर लौट रहे थे लेकिन जब वेंस्डे गुफा से फलेग लेकर लौटने लगती है तो उसे एक विजन आती है जहां उसे उसकी ही जैसी एक लड़की अपने हाथों में किताब लिये ही दिखाई देती है होस में आने के बाद वो वापस से फ्लैग लेकर बोट पर चली जाती है जोकर की नाव तो च्हेद होने की वज़ा से डूब जाती है और मरमिट वापस से वैंजडे के नाव के उपर हमला करता है लेकिन थेंग्स पानी में जाकर मरमिट को इक जोड़दार घूसा मारता है इधर वेंस्डे अपने नाव से भाले को निकाल कर बियांका के नौ में होल करके उसे डुबा देती है और इनिट की टीम मैच जीत जाती है चार सालों में ये पहली बार हुआ था जब बियांका को किसी ने हराया था इसलिए आज वो गुसे से आग बबूला हो रही थी राग को वेंस्डे के स्टैचू के पास जाती है जिसके बूग के पीछी वही सिंबल था जिसे उसने अपने सपनों में देखा था वो वहां स्टैचू के बूग के उपर लिखे पहली को सुलजाती है तो वहां रस्ता बन जाता है और वो उसके अंदर चली जाती है जहां उस से सीक्रेट सोसैटी की लोगों की तस्वीरे थी उसे वहां वो बुक भी मिल जाता है लेकिन वो बुक को लेकर आही रही थी तब युसे कोई मार कर बेहोस कर देता है वेंस्डे सीजन वन एपिसोड थी वेंस्डे को हो साता है तो कुछ लोगों ने उसे बंदी बनाया हुआ था ये लोग सीक्रेट सोसैटी की लोग थे जो यहां मास्क लगा कर रहे थे लेकिन उनके आवाज को सुनते ही वेंस्डे उन्हें पैचान लेती है और कहती है तुम मास्क खटा सकते हो चिछोरो अब जब वेंस्डे को उन लोगों के सिक्रेट सोसैटी का पता चल गया था तो जेवेर उसे अपने कलब को जोहन करने को कहता है ब्यान का उन लोगों को ऐसा करने से मना कर रहे थी लेकिन वेंस्डे कहती है मुझे इस बकवास से कलब में सामि को लगा कर कंप्लीट करती है और बुक पढ़ने लगती है अगले दिन प्रिंसिपल नेवर मोर के बच्चों को एक प्रोजेक्ट देती है जिसमें उन्हें सहर पिलगिरिम वर्ड के दुकानों में जाकर काम करना था सहर पहुशने के बाद वेंस्डे जैवियर को वो बुक दिखा कर पूशती है कि क्या तुम इस बुक को पैशानते हो तो वो कहता है इसे लेकर रेवन और मेरे बीच लड़ाए भी हुई थी फिर जैवियर उसे कहता है इस बुक में जोसप क्रैक्स स्टोन के साथ तुम क्या कर रही हो जबकि ये बुक तो 30 साल से भी पुरानी है वेस्टे जेवियर से पूशती है कि तुम जोसप के बारे में और क्या क्या जानते हो जिस पर वो कहता है कि अगर तुमें उसके बारे में ज़्यादा कुछ जानना है तो तुमें जोसप मेटिंग हौस जानना चाहिए इधर दूसरी तरफ मेयर वहाँ आता है तो सिरिफ उ मिला था जहां वो उसके उपर लैंड मार रही थी वो उसके हिंट को नहीं समझता तो वो फरस्टेटेड होकर खुद ही हो कब के लिए पूछ लेती है विंस्डे एक वेटर बनी थी लेकिन उसके एटिट्योड को देख कर कोई भी उससे खाने की एक भी चीज नहीं लेता यह उसके मीटिंग होस में जाती है उसे वहाँ क्रैक्स स्टोन की बहुत सारी चीजे और एक पेंटिंग दिखाई देती है उस पेंटिंग में वो उस लड़की को बुक लिए हुए देखती है जिसे उसने गुफा के पास अपने विजन में देखा था उसे वहाँ उस पें से मिलने कोफिय हौस में जाती है और क्रैक्स के ऐसी अरीजिवीचिनल मांपारे में पूछती है तो वह उसे बता देता है वह वहां से अकेले उस पुराने मीटिंग हौस में चली जाती एक आदमि उससे कहता है ये मेरी जघान है निकलो यहाँ से जिसके बाद ऑन उस आदमी के मूँ पर ही अमला कर देता है और वो आदमी वहाँ से भाग जाता है उसे वहाँ कुछ नहीं मिलता तो वो वहाँ से जाने लगती है लेकिन तभी उसे एक विजन आता है जहां क्रैक्स स्टोन एडम नाम की एक लड़की को चुलैल साबित करके उसे मीटिंग हॉस में बंद कर देता है जहां पहले से और भी लोग बंदे थे जो सब क्रैक्स स्टोन उन लोगों को सैतान समझता था क्योंकि ये सारे ओड़कास्ट के लोग थे वो पिल्गिरिम के लोगों के साथ मिलकर उस मीटिंग हॉस में आग लगा देता है एडम अपनी मा को छुडाने की कोसिस करती है लेकिन वहां मौझूद सारी लोगों का हाथ जमीन से बना था सिवाए एडम के एडम की मा के कहने पर उसे बेस्मेंट के जरिये वहां से भागना पड़ता है और क्रैक्स सारे ओड़कास्ट को जिंदा जला देता है एडम विंस्डे के पास आती है और कहती है वो हम सब को मार देगा तभी cracks stone वहाँ आ जाता है और Wednesday वापस से present में आ जाती है वो host में आकर things को बताती है मैंने उसे देखा मुझे लगता है वो मेरी 400 साल पुरानी पूरवज है तभी वहाँ वो monster आकर उस meeting house पर हमला करता है लेकिन वो Wednesday को देखे कर वहाँ से भाग जाता है Wednesday और things उसका पीछा करते हैं लेकिन वो देखती है कि उस monster के कदमों के निसान इंसान में बदल गए हैं तभी जेविर वहाँ आ जाता है क्योंकि वो उसका पीछा कर रहा था Wednesday उसे monster के कदमों के निसान दिखाने लगती है लेकिन वो पानी की वज़ा से गायब हो जाता है अगले दिन जोसप क्रैक्स स्टोन की एक मुर्ती की अस्थापना होने वाली थी क्योंकि पिल्ग्रिम के लोग उसे एक freedom फैटर मानते थे और आज Wednesday को वहाँ वैलन बजाने के लिए बुलाया गया था लेकिन वो लोग जैसे स्टैचू की अस्थापना करते हैं तिंग पूरी स्टैचू को जला देता है क्योंकि Wednesday के कहने पर उसने पहले ही स्टैचू के उपर fuel डाल दिया था सारे लोग आग देखकर वहाँ से भाग जाते हैं लेकिन Wednesday स्टैचू को जलता देख मुस्कुरा रही थी प्रिंस्पल को Wednesday के उपर सक्था लेकिन उसके पास Wednesday के खिलाफ कोई सबूत नहीं थे इधर हम उस old meeting house के बुढ़े को देखते हैं वो monster आता है और उसकी उपर हमला कर देता है लेकिन वो बोलहा मर्ती मर्ती monster की कुछ तस्वीरे ले लेता है पुलिस को खबर मिलती है तो वो वहां investigate करने लगते हैं जहां उस बुढ़े के कैमरे से उस monster की तस्वीर मिल जाती है इधर इनिट Ajax से मिलने के लिए बहुत excited थी लेकिन Ajax जैसे ही गलती से अपने बालों को देखता है वो पत्थर का बन जाता है अगले दीन थिंग्स मुर्दा घर जाकर कैमरा के उपर ब्लैक बबल गम लगा देता है और डोर को खोलता है तो वेंस्डे अंदर आती है वेंस्डे उस बोड़े आदमी के जकमों को देखने आई थी जिसे मॉस्टर ने मारा था वो सारे डेटा को अपने एक डिवाइस में रिकॉर्ड करती है और थिंग्स उसकी फैल तयार करने में जोड़ जाता है तभी सिरिफ और डॉक्टर अनवर वहाँ आ जाते हैं तो वेंस्डे वहाँ एक बॉक्स में सो जाती है उस बॉक्स को खुला देखकर जब डॉक्टर उसे चेक करते हैं तो वेंस्डे को देखकर उसे लगता है कि ये तो एक लास है फिर जब थिंग्स वहाँ आता है तो व दिखाई देते हैं और आज मिस्ट रोन हॉल सारे बच्चों को रात में होने वाली एक डांस पार्टी की बारे में बताती है इसकूल के बाद हम जेवियर को एक केविन से निकलते हुए देखते हैं वेंस्डे को उसकी जकमों पर सक था तो वो उसका पीजा करते हुए वहां पहुच गई थी वह वहां बहुत सारे मॉस्टर के स्केचिस को देखती है वह वहां से जाने लगती है तो जेवियर उससे देख लेता है लेकिन वेंस्डे उसका ध्यान भटकाने के लिए कह देती है कि क्या आज तुम मेरे साथ दांस पार्टी में चलोगे वेंस्डे को देख कर कहता है मैं इस जगा को जानता हूं और फिर वो वेंस्डे को अपने साथ उस जगा पर लेकर जाता है वो दोनों उस गुफा के अंदर जाते हैं जहां उसे बहुत सारे हड़ियां और एक हदकडी भी दिखाई देती है थोड़ा चान बीन करने पर उसे वहां एक नुकीला नाकुन भी मिलता है वेंस्डे नाकुन को अपने पास रख लेती है और फिर जेविर के उस पेंटिंग वाले केबिन में जाकर उसके डस्ट बीन में से एक खून लगा हुआ कपला निकाल कर अपने पास रख लेती है वो जाने लगती है तब जेविर वहां आकर पूशता है तुम यहां क्या कर रही हो तो वो पूशती है तुम्हें ये चोट कैसे लगी तो वो बताता है पिछले कुछ दिनों से ये मॉस्टर मेरे सपनों में आता है इसलिए मैं इसकी स्केच बनाता हूँ लेकिन एक बार मैंने अपने जादू पर कंट्रोल खो दिया और इसकेच के अंदर से मॉस्टर के पंजे ने निकल कर मुझे नोच लिया जिसके बाद जेवियर वेंस्टे के उपर गुसा करने लगता है और उसे वहां से जाने को कहता है क्योंकि वो उसके उपर सकर रही थी वेंस्टे वहां से जेवियर के खून लगे कपड़े और केती है DNA टेस्ट करवा कर देख लो इतना सबूत काफी है इसके बाद वेंस्डे यूगन के पास जाती है और केती है अब हम दोनों के ही पास डांस के लिए डेट नहीं है हमें रात को गुफा में जाकर मौस्टर को ढूनना चाहिए रात को वेंस्डे यूगन के साथ जंगल म गुफा में जाने के प्लान को कैंसल करके उसके साथ जाने का सोचती है थिंक्स ने उसके लिए ब्लैक कलर के एक डिस्ट को भी लाया था वेंस्डे जब वहां से जाने लगती है तो यूगन वहां आता है तो वह उससे कहती है हम दोनों गुफा में कल जाएंगे लेकिन पेले ही गुफा के तरफ निकल जाता है। इधर सारे लोग पार्टी में जाकर खूब इंजवाय कर रहे थे। इनेड डेट पर एजेक्स को जलाने के लिए पिल्गिरिम के एक बदमास बचे को लेकर आई थी जो वहां के मेर का बेटा भी था। एजेक्स भी ठीक होकर अपन तरह से डांस कर रही थी तभी पिल्गिरिम के लड़के वहां टैंकर लेकर आते हैं और डांसिंग कलब के फायर एक्स्टिंग यूजर पंप में पैप लगा देते हैं। इधर योगेन जंगल में पहुच गया था और छुपकर मॉस्टर का वेट कर रहा था। तभी वहां अपने सेरेंस से तुम्हें वस्मे किया है और अब तुम्हें किसी को भूलाने के लिए वापस से मेरी मदद चाहिए। तभी वहां पूरे फ्लोर पर खून की बारिस होनी लगती है। सारे लोग डर कर भाग जाते हैं। लेकिन वेस्टे को और ज्यादा मजा आने लगता ह बर जो बारिस हो रही थी वो खून नहीं कलर था जिसे पिल्गरिम के लड़कों ने वेस्टे से बतला लेने के लिए वहां गिराया था। तभी एकदम से वेस्टे को एक विजन आता है और उसे पता लगता है कि यूगेन खत्रे में है इसलिए वो जंगल के तरफ उसे सबस्केर भाग रहा था वहसुष्टे से उपर एक बारामला करता ही है कि तभी वेस्टे उसे डूंडते वे वहां बड़र के बड़र के भी टो बड़र के लिए एक गहीं।